हेलो बच्चों, हिंदी की कक्षा में आप सभी का स्वागत है। और आइए अब हम पढ़ते हैं पाठ वर्ण तथा मात्राएँ। और इस पाठ में हम पहले भी पढ़ चुके हैं। पिछली भाग में हमने पढ़ा कि वर्ण शब्द की वो सबसे छोटी इकाई होती है जिसके और टुकड़े नहीं किए जा सकते हैं। वर्ण का एक अन्य नाम अक्षर भी होता है। फिर हमने पढ़ा इसकी परिभाषा। भाषा की वो सबसे छोटी इकाई जिसके अधिक टुकड़े नहीं किए जा सकते वर्ण कहलाती है। फिर हमने पढ़ा स्वर और व्यंजन के विषय में। वर्ण के मुख्यतः कितने भेद होते हैं? वर्ण के मुख्यतः दो भेद होते हैं, जैसे स्वर और व्यंजन। जिसमें से हमने स्वर के विषय में जाना कि स्वर जो होता है वो स्वतंत्र होता है और इसका उच्चारण स्वतंत्र रूप से होता है और इसके उच्चारण करते समय इसे किसी और अन्य वर्ण की आवश्यकता नहीं पड़ती है और इनकी संख्या कुल ग्यारह होती है। फिर हमने पढ़ा व्यंजन के बारे में। व्यंजन यानी कि जिन वर्णों का उच्चारण करने के लिए हमें स्वरों की सहायता लेनी पड़ती है, उन्हें व्यंजन कहते हैं। और हिंदी भाषा में इनकी संख्या तैंतीस होती है, यानी कि थर्टी थ्री होती है। हमने जाना कि सभी व्यंजनों में अस्वर जुड़ा रहता है। जब हम किसी भी अक्षर का उच्चारण करते हैं, जैसे क का उच्चारण करते हैं, तो उसके साथ अ का स्वर जुड़ा होता है, या च कहने पर भी अ का स्वर स्वतः ही निकलता है। इसके अलावा हमने जाना कि जब हम स्वर रहित व्यंजन लिखते हैं तो हम उसे इस प्रकार लिखते हैं और उसके नीचे एक विशेष चिन्ह का प्रयोग करते हैं, जिसे हम हलंत का चिन्ह कहते हैं। फिर हमने पढ़े कुछ अन्य वर्ण के विषय में, जैसे अयोगवाह, अंग, अ तथा अह। ये वर्ण जो स्वर तथा व्यंजन में गिने नहीं जाते हैं, इन्हें अयोगवाह कहते हैं।
अंग, इसे अनुस्वार कहते हैं और इसका चिन्ह वर्ण के ऊपर लगता है एक बिंदु के रूप में। अ, इसे अनुनासिक कहते हैं। इसका भी चिन्ह इस प्रकार से वर्ण के ऊपर लगता है और इसे चंद्र बिंदु भी कहते हैं। उदाहरण दिए हुए हैं जैसे सांप, पांच, दांत आदि। अह, इसे विसर्ग कहते हैं। इसका उच्चारण करते समय आधे ह की ध्वनि निकलती है और इसका चिन्ह होता है ऐसा। उदाहरण है अतः, पुनः, प्रायः आदि। इसके अलावा हमने पढ़ा अतिरिक्त वर्ण के लिए। अतिरिक्त वर्ण में आता है ड़ और ढ। इनको अतिरिक्त वर्ण या विकसित व्यंजन भी कहते हैं। अतिरिक्त वर्ण को हम विकसित व्यंजन भी कहते हैं। क्रमशः ड तथा ढ के विकसित रूप हैं। इनका प्रयोग किसी शब्द के प्रारंभ में न होकर शब्द के बीच में या अंत में होता है। जैसे एग्जाम्पल दिया हुआ है, बड़ा, खड़ा, कड़ा, सड़क, तड़क, भड़क। तो आप यहाँ देख सकते हैं कि इनका प्रयोग किसी भी शब्द में प्रारंभ में नहीं है, या तो वो अंत में है और या वो बीच में है। फिर हम पढ़ते हैं संयुक्त व्यंजन के विषय में। फिर हमने संयुक्त व्यंजन किसे कहते हैं, यानी कि दो या दो से अधिक वर्णों के मेल से जो शब्द बनता है, जो अक्षर बनता है, उसे संयुक्त व्यंजन कहते हैं। और हिंदी वर्णमाला में ऐसे चार व्यंजनों को स्थान दिया गया है, जैसे छ, त्र, ज्ञ और श्र। क और श के मेल से बनता है छ, शब्द है कक्षा, पक्ष, दक्ष आदि। त और र के मेल से बनता है त्र, शब्द है पत्र, मित्र, शत्रु आदि। ज और य के मेल से बनता है ज्ञ, शब्द है यज्ञ, ज्ञान, विज्ञान आदि। श और र के मेल से बनता है श्र, शब्द हैं श्री, श्रम, श्रीमान आदि।
फिर हमने पढ़ा मात्राओं के विषय में। मात्राएँ जब स्वरों का व्यंजनों के साथ योग होता है, यानी जब हम स्वर को व्यंजन के साथ मिला के लिखते हैं तो स्वरों का रूप बदल जाता है। स्वरों के इस बदले हुए रूप को मात्रा कहते हैं। स्वरों के बदले हुए रूप को मात्रा कहते हैं। अस्वर की कोई मात्रा नहीं होती है। ध्यान दीजिएगा, अस्वर की कोई मात्रा नहीं होती है। वह व्यंजन में पहले से ही जुड़ा होता है। जैसे क का उच्चारण करने पर अ का स्वर स्वतः ही सुनाई पड़ता है। उदाहरण, यदि हम क व्यंजन लें तो मात्राओं का प्रयोग होने पर क का रूप किस प्रकार बदलेगा वो हम यहाँ पर देखेंगे। जैसे अ, इसकी कोई मात्रा नहीं है तो क प्लस अ, क, यानी कि ये आपकी मात्रा रहित शब्द बनते हैं, जैसे कलम, कलश, कमल आदि। आ की मात्रा इस प्रकार से है, क प्लस आ, आ की मात्रा लगने पर क का स्वरूप इस प्रकार बदलता है। शब्द बनते हैं कान, काना, कार। ई की मात्रा क पे लग जाने पर क का स्वरूप जो बदलता है वो इस प्रकार से है, जैसे किला, किताब, किसान। और बड़ी ई की मात्रा क पर लगने पर क का स्वरूप कुछ इस प्रकार बदलता है, जैसे कील, कीचड़, कीचक। छोटा उ क पे लगने पर इसका स्वरूप कुछ ऐसा हो जाता है, जैसे क पे छोटे उ की मात्रा लगने पर बनता है कुल, कुणाल और कुछ। फिर बड़े ऊ की मात्रा जब क पे लगती है तो उसका स्वरूप इस प्रकार से बदलता है, जैसे कूप, कूड़ा, कूलर इत्यादि। री की मात्रा क पर लगने पर क का स्वरूप इस प्रकार से हो जाता है, जैसे कृषि, कृषक और कृपा। छोटे ए की मात्रा जब क पे लगता है तो क का स्वरूप बनता है केला, केसर, केवल। ए की मात्रा जब क पे लगती है तो क का स्वरूप बनता है कैलाश, कैसा और कैमरा। ओ की मात्रा लगने पर क का स्वरूप होता है को, और को से शब्द बनते हैं कोना, कोमल और कोयल। आओ की मात्रा जब क पे लगती है तो क का स्वरूप कुछ इस प्रकार होता है, कौ यानी कि कौन, कौवा और कौशल। तो इस प्रकार से जब स्वर व्यंजन के साथ मिश्रित होकर के अपना रूप बदल लेते हैं और वो मात्राओं का रूप ले लेते हैं। अब पढ़ते हैं र के विभिन्न प्रयोग के बारे में। र व्यंजन। र व्यंजन पर उ तथा बड़े उ की मात्राएँ ऊपर या नीचे न लगाकर उसके पेट में लगती है, यानी कि बीचों बीच लगती है, जैसे र प्लस उ बीचों बीच मात्रा लगने पर उसका रूप इस प्रकार से बनता है और शब्द बनता है रुपया, रुचि, रुधिर। र बड़े ऊ की मात्रा लगने पर र का स्वरूप इस प्रकार से होता है। शब्द बनता है रूप, रुमाल और रूप किशोर। र का प्रयोग कई रूपों में भी होता है, जैसे र स्वर के साथ, जब हम र का प्रयोग स्वर के साथ करते हैं तो उसका प्रयोग इस प्रकार से होता है, जैसे रमन, रथ, रस, रत्न, रत्नाकर आदि। और यहाँ पर जब र का स्वरूप क और र यानी कि र को जब हम स्वर रहित बोलते हैं, यानी कि र की यहाँ पे स्वरूप जो है वो स्वर रहित हो जाता है, तो हम उसको आधा र, आधा रूप, आधा र के रूप में लेते हैं और आने वाले, आगे वाले वर्ण के साथ उसका उपयोग करते हैं, उसको आगे वाले वर्ण में उसका यूज़ करते हैं। तो वर्ड बनता है कर्म, धर्म, पर्व, मर्म, शर्म, दर्द आदि। बोलने में भी आप सुनेंगे तो ये आधा आधा आता है। और यहाँ पर र का स्वरूप जब हम क का यानी कि क जब हम स्वर रहित व्यंजन के साथ इसका इस्तेमाल करते हैं तो इसको पैरों के पास नीचे की ओर लगाते हैं तो इसे पदेन की मात्रा भी कहते हैं। तो शब्द बनते हैं क्रम, भ्रम, प्रथम, व्रत, क्रमिक आदि। तो यहाँ पर ये जो है स्वर रहित व्यंजन। और इसी प्रकार से नीचे भी स्वर रहित व्यंजन के साथ जब हम र का प्रयोग करते हैं तो वो वर्ड बनाते हैं, शब्द बनता है dram, drama, truck, track, tractor, train आदि।
आइए अब इस पाठ को एक बार फिर से दोहरा लेते हैं कुछ इंपॉर्टेंट बातें, जैसे जो हमने पढ़ी। वर्ण भाषा की सबसे छोटी इकाई होती है। वर्ण का एक अन्य नाम अक्षर भी है। वर्ण के दो भेद हैं, स्वर तथा व्यंजन। वर्णों की क्रमबद्ध समूह को वर्णमाला कहते हैं। तो ये पाठ यहीं पर अब समाप्त होता है और अब करते हैं इसके कुछ अभ्यास। पहला अभ्यास मौखिक प्रश्न है, जिसका आपको ऐसे ही प्रैक्टिस करनी है। मौखिक प्रश्न के रूप में इसको लिखित में नहीं करना है, इसे आपको याद करना है और याद करके प्रैक्टिस करनी है इसकी। अब दूसरा प्रश्न है आपका लिखित प्रश्न। लिखित प्रश्न में पहले है सही विकल्प पर सही का निशान लगाइए। तो पहला हम करते हैं वर्ण भाषा की डैश होती है। तो ऑप्शन है हमारे पास सबसे छोटी इकाई होती है, सबसे बड़ी इकाई होती है, या अ और ब दोनों ही सही है या दोनों गलत हैं। तो सही उत्तर है हमारा वर्ण भाषा की सबसे छोटी इकाई होती है। हिंदी वर्णमाला में स्वर होते हैं कितने? हिंदी वर्णमाला में स्वर होते हैं गलत। स्वर्ण तैंतीस नहीं होते, स्वर्ण होते हैं, स्वर होते हैं ग्यारह। चलिए पहला फिर से करते हैं। वर्ण भाषा की सबसे छोटी इकाई हिंदी वर्णमाला में स्वर होते हैं ग्यारह। वर्णों के क्रमबद्ध समूह को हम कहते हैं वर्णमाला। निम्न में अयोगवाह कौन से होते हैं? अयोगवाह हैं हमारे अंग और अह। और निम्न में विकसित व्यंजन यानी कि एक्स्ट्रा जो व्यंजन है वो कौन से हैं? वो हैं ड़ और ढ। चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले एक्सरसाइज की ओर। सत्य कथन पर सही और असत्य कथन पर गलत का निशान लगाइए। हिंदी वर्णमाला में पचपन व्यंजन होते हैं, गलत। व्यंजनों का उच्चारण सदैव स्वरों की सहायता से होता है, सही। वर्णों के दो भेद होते हैं, सही। ऊ तथा ऊ की मात्रा र के ऊपर लगती है, गलत।
इसके बाद आते हैं प्रश्न उत्तर पे। तो इन प्रश्नों का उत्तर आपको एक एक लाइन में करना है। ये सभी आपके होमवर्क हैं, जितना भी अभी तक हमने किया एक्सरसाइज। क, ख और ये ग, इसके आगे है घ। निम्नलिखित शब्दों पर अनुस्वार, अनुनासिक तथा विसर्ग के चिन्ह लगाकर आपको लिखना है। तो ये आपको पाठ पढ़ करके तब आप इसको करेंगे अपनी कॉपी में, और ये भी आपका होमवर्क है। तो इस प्रकार से पाठ अब यहीं पे समाप्त होता है। उम्मीद है आप सबने इस लेसन को बहुत अच्छे से पढ़ा और अच्छे से समझा, और ये सारा होमवर्क आपको अपनी कॉपी में करना है। ठीक है बच्चों, थैंक.